अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. आज हम fruit custured की रेसिपी लेकर आए हैं, तो देखते हैं ये कैसे बनता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। गैस पर हमने पैन चढ़ा दिया है और इसमें हम 500 मिलीलीटर दूध ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को हमने ऑन कर दिया है। देखिए हमारा दूध ऐड हो चुका है। अब इसे अच्छे से पकाना है। हमारा दूध अच्छे से पक चुका है और साइड में हमने एक कप दूध में हमने four tablespoon vanilla custured powder लिया था और उसका घोल बनाकर रखे। अब ये थोड़ा-थोड़ा करके इसमें ऐड करेंगे और साथ ही साथ इसे चलाते भी रहेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना जमे। देखिए कुछ इस तरीके से ऐड करना है इसे और चलाते भी रहना है। हमने फोर टेबल स्पून भरकर इसमें वेनिला custured पाउडर लिया। आप, आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हो, फोर टेबल स्पून या टू टेबल स्पून। अब इसमें हमने एक कप शुगर ऐड किया है। शुगर भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हो, जितना आप मीठा चाहो। हमें ज़्यादा थिक चाहिए था custured, इसलिए हमने four tablespoon custured powder लिया। आप दो टेबल स्पून भी ले सकते हो। देखिए पूरी शुगर हमें मेल्ट करनी है अच्छे से इसमें, और हमारी शुगर मेल्ट हो चुकी है। अब इसे हम इस तरीके से अच्छे से चलाते रहना है और गैस की फ्लेम को भी हमने ऑफ़ कर दिया है। देखिए इसे अच्छे से चलाना है और ये पक जाने के बाद में कुछ इस तरीके से लगता है और इसे चम्मच पर ऐसी कोटिंग आनी चाहिए। देखिए फिर से एक बार हम बताते हैं कि गैस इस तरीके से कोटिंग आनी चाहिए। अब हमारा custured ठंडा हो चुका है। देखिए और कितना अच्छा क्रीमी क्रीमी लग रहा है ये। देखिए कुछ ऐसा, ऐसा लगना चाहिए।
देखिए ऐसा क्रीमी क्रीमी होना चाहिए। अब हमने फ्रूट को कट करना है और फ्रूट भी हमने साइड में कट करके रख चुके हैं। फ्रूट भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हो, जो फ्रूट आपको पसंद हो। एक बाउल में हमने जो कट करके फ्रूट लिए रखे थे वो ऐड करेंगे। फ्रूट में हमने एप्पल और अनारदाने लिए हैं। आपको जो पसंद है वो फ्रूट ऐड कर सकते हो। हमारे पास ये अवेलेबल था, हमने ये ऐड किया। अब इसके ऊपर हम हमारा custured ऐड करेंगे। देखिए, अब इसे हम एप्पल और अनारदाने से फिर से इसे गार्निशिंग करेंगे अच्छे से। देखिए, रेडी है हमारा fruit custured. अगर आपको हमारी custured की रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.